यहां हमारी यहां जब हमारी बहने उलम्पिक मेडल नदी में फैंगने जाती हैं तो वहां सबसे पहले उनका मजभ पूछा जाता है हिंदू या मुस्लिम हैं अभी कई लोग गुटकाखा के बात तो कर देते कि उलम्पिक मेडल है हमारे पैसे भी दो ये वो दो लेकिन ऐसा बन के दिखाऊ आप ऐसा मेडल लेके दिखाऊ उसके बाद आप बात कीजीगा अर्याना के जो लड़के लड़किया है कितनी मैंद से उलम्पिक में मैंद जीत के लेके आते हैं लेकिन जैसे मैंने कल न्यूज देखी कि हमारी बहने शाक्सी और विनेश फोगाट अपने मैडल गंगा नदी में बहाने जा रही हैं उनको एक रेस्टोरेंट में दाखिल नहीं होने दिया जा रहा था कि उनने बता कि मैं उलम्पिक ओल्ड मैडलिस्ट हूँ तो उन्होंने उसको बाहर फैंक कि मारो बोला कि तरह जैसे उलम्पिक मैडलिस्ट बहुत आते हैं तो इस बात से आत होके वो उसने अपना उलम्पिक मैडल ओयो नदी में फैंक दिया था उसके बाद जो करांतिया आई थी पूरे यूएस में और आप देख सकते हैं यूएस दुनिया का सबसे नंबर वन मुल्क है तो ऐसे लोगों की वज़े से वहाँ के लोगों ने उन लोगों का साथ दिया कि भया नई रंग भेद नहीं है, हमें नहीं अलाओड है लेकिन हमारे यहाँ उल्टा होता है यहाँ जब हमारी बहने उलम्पिक मैडल नदी में फैंक ने जाती है कि इसमें हैं तो वहां सबसे पहले उनका मजहभ पूचा जाता है हिंदू हैं या मुसलिम हैं चलो हिंदू हैं फेर उनको कास्ट में बाठ दिया जाता अच्छा तुम जाठो अच्छा यह वो है ये वो है ये वो है तो बहुत सारी चीजे फिर उसके बाद जून की आईटी सेल एक्टिवेट हो जाते हैं फिर बहुत सारी लोग आते हैं कि गंगा मैंने ट्विटर वे देखा है फिर कुछ आईटी सेल की जो टीमें होती हैं कि हम आपको यहां परवावित नहीं करने इससे हमारी घंगानडी दूर्शित हो जाती है तो यह देखकर भॉत दुख होता भॉत सारी लोगों को नहीं मालूम होता कि अलमपिग होता क्या है आप लोगों को भी नहीं मालूम होता कि अलमपिग होताद है पहले जहां आप ट्रेणिंग कर रहे हुते kritMusic घीच Net पड़ता है, नमबर वन बनना पड़ता है उस वेट में, फिर जाके आपको डिस्टिक में ट्रायल होते हैं, लाइक भाया मैं ब्युवाने के रप्जेंट करता हूँ, तो मैं यहाँ पे ट्रायल दूँ, वहाँ चार पांच एडमें और होते हैं, वहाँ जीतना पड़ता है, फिर जाके स्टेट में जीतना पड़ता है, फिर जाके नेसल में जीतना पड़ता है, फिर जाके एसिया में जीतना पड़ता है, और फिर जाके उलम्पिक मेडल आता है, अभी कई लोग गुटका खाके बात तो कर देते कि उलम्पिक मेडल है, हमारे पैसे भी दो, ये वो तो भाईया पहले भी हमने बात कही थी इस बात में कि भाईया अगर सरकार चाहेगी तो हम कहते हैं कि वो पैसे भी दे देगे उनको ज़्यादा इनको दिक्कत है इस चीज से लेकिन ऐसा बन के दिखाऊ आप ऐसा मैडल ले के दिखाऊ उसके बात आप बात की जिगा तो बड़ा असान होता किसी के उपर उंगली उठाना तो बहुत कहते हैं कि दुख होता हमें बहुत गुसा भी आता ही चीज से कि भीया हमारी बहनों का यह हाल इस सरकार ने कर दिया इससे पहले मैं कई बार सोचता हूं कि अगर कॉंगरेस के टाइम पर अगर यह सब चीजे होती तो क्या होता अपने सवाल पूछे है क्या होता सबसे पहले इसको मिनिस्टरों को हटाया जाता जो भी उसका सदेशा है जो जहां तक मुझे मेरी सोच है बिकुज मैंने राजनीती को जब तक समझ आई है तब तब मैंने बहुत देखा कॉंगरेस को बहुत करीब से देखा है और अब भी मैं बीजी पी को देख रहा हूं तकरीब ना आठ नो साल से तो लेकिन बहुत चेंज है इन दोनों की पॉलिटेक्स में तो सबसे पहले आई तिंग कॉंगरेस उसको निकालते उसके बाद कहतेगी सबसे पहले परधान मंतरिया स्पोर्ट्स मेंस्टर उनसे बात करते अपनी बेहनों सो बलाते कि यहाँ दिक्त क्या हुई क्या प्रेशानी है बहुत साइल लोग कभी कुछ कभी कुछ बोलते हैं लेकिन हम उनके साथ três आगे भी हैं और आगे भी रहेंगे तो मैं चाहूँगा कि विनेश और शाकसी को कहते कि आप लोग सब उनका साथ ने मीडिया बहुत जरूरी है आप लोग कहते कि सुईदान का चोता स्थम है तो आप चाहूंगा कि उनको जो सही को सही दिखाएं गल्थ को गल्थ दिखाएं और मैं हमेशा उनके साथ हूँ भाईया एक हर्यानवी होने के नाते एक उलम्पिक मैडलिस्ट होने के नाते और ये सब चीजें बिकुश हर्याना को हमने देखी है हर्याना में जब हुड़ा साथ इक गॉर्मेंट आई थी तब ये शुरू हुआ था सब चीजे उससे पहले कितने उलम्पिक मैडल आई थे बहुत काम आई थे लेकिन जैसे वहाँ पे कॉंगरिस्ट की सरकार आई हुड जार पंदाः जार की राशी बहुत आहम होती थी तो रेविलुशन होता है एक चेंज होने में बहुत टाइम लगता है और चेंज किया है कॉंगरिस ने किया भई या उड़ा साथ ने किया है और अब सब लोग कहते है कि हर्याना से बिलोंग करता है तो मूँ बाट के कि अजयके बाट कॉंच कि बुदे लोग और चेंज कि अवगzzle यज़ग कि एगर लोगगल ऑन है कर वोगलिक फोगता है